हेलो फ्रेंस कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं कि बहुत अच्छे से होंगे फ्रेंस देखे कनिर का फुल कितना खुशुरत लग रहा है तो फ्रेंस आब इनमें कलिया फुल खिलना सुरू हो गये हैं देखे तो फ्रेंस आज मैं एकालिफा की कटिंग लगाने जा रही क्योंकि मेरे पास एकालिफा कीवल सेंगल प्लांट है और मैं सोच रहे हूं कि उनकी कर्टिंग के धीरे धीरे धेर लो पौधे बना लो तो चलिए आप लोग को दिखातेim हैं एकालिफा का प्लांट तो देखिए फ्रेंस एह हैं एकालिफा का पौधा जो गर्णियों का बहुत ही खुरसुरत पौधा है अगर आपने नहीं लगा जा जाते हैं तो फिंस जो टोकरी में पौधे लेकर बेचते हैं मैं उन्हीं से 20 रुपए में खरीदी थी और अब तो एक साल होने को है क्योंकि रहनी सीजन में मैंने लिया था और अब रहनी सीजन सुरू हो गया है तो इनकी कटिंग रहनी सीजन में लगाएं या फिर विंटर सीजन में बहुत आराम से लग जाती है तो फ्रेंस ए आउट्टोर प्लांट है जितनी अच्छी इन्हीं धूप मिलेगी उतनी अच्छी से ग्रोथ होगा और इनमें फूल भी खिलेंगे अगर हम इन्हीं कुछ बेकार हो जाएंगे और इनके पत्ते भी छोटे छोटे होंगे फूल भी नहीं खिलेंगे तो इसलिए इन्हें धूप दिखाना बहुत ही चरूरी होता है तो यह गर्मियों का बहुत प्यारा पाउधा है फ्रेंस और आज मैं इनकी कटिंग को लगाऊंगी तो यह द काफी लंबे हैं इन भी भी लगता है जमीन में लगता है तो बहुत आराम से लग जाते है तो कटिंग करे के निकालते हूं तो देखिये फ्रेंस हमने पतली तहनी को कट करके निकाल दिया है यहाँ से और कफी है इनकी तहनीया जो है क्योंकि एक साल हो गए हैं तो बस एक यह तहनी बची थी तो मैं इनको करके निकाल रही हूं और अगर आप कटिंग लगाना चाहते हैं इनकी तो दो-चार कटिंग लगाएगा क्योंकि एक कटिंग का कोई भरोसा नहीं होता है फिलाल मैं इन्हें बचाने की पूरी कोसिस करूंगी और जब यह अच्छी तरह से लग जाते हैं तो मैं आप लोगों को जरूर अगर नहीं हूं तो इसमें जो है सैंड मिति है उती तीनों को मैंने मिला लिया है और फाने भी डालकर इनकी करण लगाना चाहते हैं तो इनकी जुपतियां थोड़ा थोड़ा करकर हम हटा देंगे और देखिए मैंने त्रिचा कट कर लिया है तो इन में थोड़ा सा होल भी बना लेते हैं तरह से होल बनाएंगे तो लगभग एक इंज तक हम जो है मित्ती में इन्हें गाड़ देंगे और बहुत आराम से इन्हें दबा देंगे ताकि जो है हिले डूलेना नहीं तो अगर जरा साइने जो हावा ज्यादा लग गई तो दिक्कत हो जाएगे इसलिए जो है इन्हें बिल्कुल आराम से हम दबा देंगे मित्ती को ताकि इनकी जो रूर से बहुत आराम से बने तो फ्रेंस से बिल्कुल अच्छी जगे इन्हें रखना है ताकि जो है इन्हें कोई चुए ना क्योंकि बार-बात जो है चुने से तच करने से दिक्कत होती है और इनकी जो पत्तियां है हम इन्हें जो कट करके निकाल देंगे इस तरह से कट करके निकालेंगे तो फ्रेंस इन्हें हम दूप में नहीं अभी रखेंगे विल्कुल सैडी एरिया में रखेंगे जब लग जाते तब मैं निगाल कर आप लोगों को दिखाऊंगी और आप लोग जब लगाना चाहते हैं की कटिंग तो दो चार कटिंग लगाएगा और अगर आपके पास जैस इनकी कटिंग लगा दी और बिल्कुल सैडी एरिया में रखेंगे धुप में नहीं रखेंगे जब लग जाती है तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी तो फ्रेंस बाल्टी में लगा हुआ है देखिए बहुत ही चोटी बाल्टी है और इनकी तहनी कितनी मोटी है क्योंकि एक साल हो गया है तो फ्रेंस इसमें मरुआ का भी पौदा लगा है बहुत अच्छी महाका रही है इनकी और इस से तयार हुए है और एक उचिया का है तो फ्रेंस इन्हें हम बड़े से पौट्स में लगा सकते हैं जमीन में लगा सकते हैं क्योंकि मैं इनका पौदा कोलकता में ज्यादा करके देखी हूं और जमीन में लगे थे तो काफी बड़े-बड़े इनके पाउदे थे और इनके पत्तियों के कलर भी अलग अलग थे तो फ्रेंस बहुत ही आसानी से तो फ्रेंस समनें की कटिंग लगा दी जब यह अची तरह से लग जाते हैं तो मैं आप लोगों को जरूर दिखाऊंगी फिर मिलते हैं आप लोगों से तब तक के लिए धन्यवाद बाइबाए